Hello students, twelfth class macro economics की इस वीडियो सीरीज़ में आप सभी का स्वागत है। इस वीडियो में आज हम चैप्टर नंबर वन पढ़ेंगे जो कि है इंट्रोडक्शन ऑफ Macroeconomics. ठीक है स्टूडेंट्स, तो ये Macroeconomics के इंट्रोडक्शन की वीडियो है। इससे पहले मैंने आप सभी को इंट्रोडक्शन की एक और वीडियो दी थी, वो वीडियो आप देख सकते हैं। ये पार्ट टू वीडियो है, वहाँ पर मैंने कुछ क्वेश्चंस और कुछ टॉपिक्स को कराया था, वो पार्ट वन था, ये पार्ट टू वीडियो है। ठीक है स्टूडेंट्स, तो चलिए स्टार्ट करते हैं। यहाँ पर हम बेसिकली आज इस लेक्चर में सीखेंगे कि फाइनल और Intermediate goods क्या होते हैं और उनसे रिलेटेड एग्रीगेट्स को समझेंगे। ठीक है, मध्यवर्ती वस्तुएं और अंतिम वस्तुओं के बारे में। ये लेक्चर हिंदी इंग्लिश दोनों में अवेलेबल होगा स्टूडेंट्स। ठीक है, तो चलिए पहले हम बेसिक सी डेफिनेशन से यूज़ करते स्टार्ट करते हैं। बेसिक डेफिनेशन मैंने अपनी प्रीवियस वीडियो में भी आप सभी को बताया था कि Macroeconomics क्या होता है। सबसे पहला क्वेश्चन ही अराइज होता है कि समष्टि अर्थशास्त्र क्या है। ठीक है, तो बेसिकली समष्टि अर्थशास्त्र या Macroeconomics Economics का ही एक पार्ट है जो कि इकोनॉमिक प्रॉब्लम को यानी आर्थिक समस्याओं का अध्ययन करता है, वो भी होल एंटायर इकोनॉमी के लेवल पर। मतलब जो संपूर्ण अर्थव्यवस्था होती है उस संपूर्ण अर्थव्यवस्था के स्तर पर सारी की सारी आर्थिक समस्याओं का, इकोनॉमिक प्रॉब्लम्स को स्टडी करता है। ठीक है, तो आप देख भी सकते हैं डेफिनेशन में, this is the part of economy which economic problems relate to the entire economy are study. For example, ठीक है, तो ये हो गई डेफिनेशन। अभी हम यहाँ पर चलेंगे, इसमें क्या क्या चीज़ें शामिल की जाएंगी। अब हिंदी में आप देख लीजिए, वह अर्थशास्त्र जिसमें आर्थिक समस्याओं का अध्ययन किया जाता है जिसका संपूर्ण अर्थव्यवस्था से संबंध होता है। ठीक है स्टूडेंट्स, नेक्स्ट आगे देखिए, अब इनमें हम लोग इन चार पॉइंट्स को अर्थव्यवस्था से समझते हैं और Macroeconomics में इन चार चीज़ों का बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंस है और अच्छे से स्टडी की जाती है। ठीक है, पहला क्या है, एग्रीगेट डिमांड एंड सप्लाई। तो एग्रीगेट डिमांड आपने सबने माइक्रो Economics में डिमांड पढ़ी हुई होगी, ठीक है, और सप्लाई भी आप सभी ने पढ़ी हुई है, तो वो सब तो शायद मुझे बताने की आप सभी को ज़रूरत नहीं है, है ना। मांग और पूर्ति आप सभी ने पढ़ी हुई है। तो वहाँ मांग का मतलब क्या होता था, डिमांड का मतलब कि वेरियस प्राइस लेवल पर कंज्यूमर कितने कितने गुड्स को जो है वो खरीदने की इच्छा रख रहा है, कितनी विलिंग टू परचेज वहाँ पर है, वो डिमांड है। और विलिंग टू सेल क्या कहलाती है, सप्लाई, यानी बेचने की इच्छा पूर्ति कहलाती है। अब जब हम इसमें एग्रीगेट वर्ड इंक्लूड कर देते हैं और बोलते हैं एग्रीगेट डिमांड और एग्रीगेट सप्लाई, यानी सामूहिक मांग और सामूहिक पूर्ति, तो इसका सिंपल सा मतलब होता है कि हम एडी जब पढ़ेंगे, एग्रीगेट डिमांड जब हम पढ़ेंगे, तो हम देखेंगे कि हमारी पूरी इकॉनमी में कुल मिलाकर टोटल एक्सपेंडिचर यानी कि जो कुल व्यय होता है वो कितना किया जाता है। कुल व्यय मीन्स क्या है यहाँ पर कि अर्थव्यवस्था में जितने भी लोग हैं वो अलग-अलग क्षेत्रों पर कितना खर्चा करते हैं। एग्जाम्पल के तौर पर मैं एडी को लिखता हूँ सी plus I plus G plus X minus M. यहाँ पर सी क्या है? कंजम्पशन है, मतलब कंजम्पशन पर लोग कितना खर्चा करते हैं, इन्वेस्टमेंट पर लोग कितना खर्चा करते हैं, गवर्नमेंट इकोनॉमी में कितना खर्चा करती है, एक्सपोर्ट और इंपोर्ट पर कितना खर्चा किया जाता है। ठीक है स्टूडेंट्स, तो यहाँ पर ये सारी चीज़ें आ जाएंगी, यानी सी से हमारा उपभोग होगा हिंदी में, आई से इन्वेस्ट यानी इन्वेस्टमेंट, जी से गवर्नमेंट एक्सपेंडिचर यानी सरकारी व्यय, एक्सपोर्ट यानी कि निर्यात और इम्पोर्ट यानी कि आयात। ठीक है स्टूडेंट्स, तो ये चीज़ें जो हैं वो एग्रीगेट डिमांड से देखी जाती है कि कुल मिलाकर इकोनॉमी के अंदर कितना खर्चा किया जाता है उसको एग्रीगेट डिमांड किया कहा जाता है। ठीक है, यानी कि समूह, सामूहिक मांग या समग्र मांग आप कह सकते हैं। नेक्स्ट आता है एग्रीगेट सप्लाई। ठीक है, तो जब मैं एग्रीगेट सप्लाई की बात करता हूँ यानी ए एस की, सामूहिक पूर्ति या समग्र पूर्ति की, तो मैं वहाँ पर बात कर रहा होता हूँ टोटल प्रोडक्शन की। किसकी बात कर रहा होता हूँ? टोटल प्रोडक्शन की, यानी कि कुल उत्पादन की, कि इकोनॉमी के अंदर टोटल प्रोडक्शन यानी कि कुल उत्पादन कितना हुआ है। अब वो कुल उत्पादन ही हमारे देश की जीडीपी के इक्वल होगा और नेशनल इनकम के इक्वल होगा। तो यहाँ पर इनकम को हम वाई कैपिटल वाई वर्ड से दिखाएंगे, यानी कि राष्ट्रीय आय को कैपिटल वर्ड वाई से दिखाया जाएगा। तो बेसिकली एएस बताता है कि हमारे अर्थव्यवस्था में कुल मिलाकर कितनी इनकम जनरेट की जा रही है प्रोडक्शन के थ्रू। ठीक है स्टूडेंट्स, ये चीज़ आपको समझ में आई। नेक्स्ट अगर आप देखें, मैं ये सब इरेज कर देता हूँ। ठीक है, अब आप देखें तो नेक्स्ट हमारे पास आता है inflation and deflation of money, यानी कि मुद्रास्फीति और मुद्रा अवस्फीति। ठीक है, तो इन्फ्लेशन का मतलब होता है महंगाई, जहाँ पर मनी की पावर कम हो जाती है। डिफ्लेशन का मतलब होता है चीज़ें सस्ती हो जाना, मंदी आ जाना, जिसमें जो मनी की पावर है वो बढ़ जाती है। और ऐसे ही मुद्रास्फीति और मुद्रा अवस्फीति, मतलब यही है, हिंदी इंग्लिश में दोनों लेक्चर ये चल रहा है। ठीक है स्टूडेंट्स, तो इसको मैंने डीपली बहुत आगे बताया हुआ है, अपने प्रीवियस लेक्चर में भी इसको डीपली बताया हुआ था, तो इतना ज़्यादा डिटेल में हमें जाने की ज़रूरत नहीं है। थर्ड पॉइंट आप देखेंगे, थर्ड पॉइंट है डिटर्मिनेशन ऑफ नेशनल इनकम। तो जब हम राष्ट्रीय आय को निकालने की बात करते हैं, डिटर्मिनेशन की बात करते हैं, तो हम Macroeconomics ही पढ़ेंगे। Macroeconomics में ही हम जो है वो यहाँ पर नेशनल इनकम को कैलकुलेट कर सकते हैं, राष्ट्रीय आय को निकाल सकते हैं, क्योंकि मैक्रो जो नेशनल इनकम का टॉपिक है वो एक मैक्रो इकोनॉमिक टॉपिक है। ठीक है स्टूडेंट्स, और अगर हम बात करते हैं एम्प्लॉयमेंट लेवल की, मतलब रोजगार के स्तर की, तो रोजगार का स्तर भी हम लोग देखते हैं हमारे समष्टि अर्थशास्त्र में कि कितना एम्प्लॉयमेंट इकोनॉमी के अंदर जनरेट हो रहा है। अगर आपने स्कोप और सिग्निफिकेंस वाली वीडियो देखी हो प्रीवियस वाली, तो वहाँ मैंने समझाया हुआ है ये सब चीज़ें। ठीक है, क्लियर है। नेक्स्ट आगे चलते हैं अपनी नेक्स्ट स्लाइड पे, क्वेश्चन नंबर टू पे। तो भाई मीनिंग ऑफ फैक्टर क्या है, यानी कि साधन, आगत और कारक क्या है। ठीक है, तो आप सभी ने प्रोडक्शन का चैप्टर पढ़ा हुआ है। ठीक है, प्रोडक्शन, तो प्रोडक्शन करने के लिए हमें जिन जिन चीज़ों की ज़रूरत होती है उन सबको हम क्या बोलते हैं, फैक्टर्स बोलते हैं, यानी कि कारक बोला जाता है। तो जो जो चीज़ें हमें उत्पादन करने के लिए चाहिए होती हैं उन्हें हम फैक्टर्स या कारक कहते हैं। जैसे वर्कर्स हो गए हमारे लिए, ठीक है, यानी श्रमिक। लैंड हो गया, हमें लैंड चाहिए यानी भूमि चाहिए, ज़मीन चाहिए प्रोडक्शन करने के लिए। हमें कैपिटल चाहिए यानी कि पूंजी चाहिए बिजनेस में कुछ लगाने के लिए, ठीक है। एंटरप्रेन्योर चाहिए यानी कि उद्यमी चाहिए जो उस प्रोडक्शन को पूरा कंट्रोल करेगा कि कैसे कैसे प्रोडक्शन करना है, ठीक है स्टूडेंट्स। तो ये होता है हमारे पास फैक्टर्स, और इन फैक्टर्स का मैक्रो इकोनॉमी में बहुत बड़ा रोल है, क्योंकि मैक्रो इकोनॉमी जो है वो इन सब चीज़ों पर भी ध्यान देती है। बेसिकली बात क्या होती है कि मैंने अपने प्रीवियस वीडियो में भी बताया था, जो माइक्रो Economics है, अगर उस माइक्रो Economics में डेवलपमेंट या इंक्रीमेंट हो रहा है तो वो इम्पैक्ट डालता है सीधा सीधा Macroeconomics पर। तो बेसिकली Macroeconomics माइक्रो Economics से जुड़ी हुई है, और अगर माइक्रो Economics ग्रोथ करती है और माइक्रो Economics के जितने भी वेरिएबल्स हैं, फैक्टर्स हैं, वो हम सही से बढ़ाते चले जाते हैं तो Macroeconomics में कहीं ना कहीं उसका बेनिफिट हमको देखने को मिलता है। ठीक है स्टूडेंट्स, ये बात आपको समझ में आई होगी। नेक्स्ट आगे चलते हैं हम सभी। तो चलिए देखिए, ये सारे के सारे कोर्सेज़ आपको मेरे चैनल पर मिल जाते हैं, तो आप ले सकते हैं इन कोर्सेज़ को। ज़्यादा जानकारी के लिए इन नंबर्स पर मुझे कांटेक्ट कर सकते हैं। दोस्तों, मैंने आप सभी के लिए बुकलेट्स तैयार की हुई हैं। इन बुकलेट्स को आप जो है वो अमेज़ॉन और इंस्टामोजो अकाउंट से परचेज़ कर सकते हैं। ज़्यादा जानकारी के लिए इन नंबर्स पर मुझे कांटेक्ट कर सकते हैं, और आपको अगर फुल कोर्स चाहिए तो आप मुझे कांटेक्ट करें इन नंबर पर ज़रूर। ठीक है students, how many sectors are in the economy. ठीक है, इकोनॉमी के अंदर, अर्थव्यवस्था के अंदर कितने क्षेत्र हैं। ठीक है, यहाँ अर्थव्यवस्था के क्षेत्रों के प्रकारों के बारे में पूछ रहा है। तो हम लोग बेसिकली आपकी बुक्स में चार सेक्टर्स लिखे होंगे, लेकिन मैं कहूँगा ये फिफ्थ सेक्टर जो है वो बहुत इंपॉर्टेंट है दोस्तों, ठीक है ना। तो पहला तो सेक्टर है हाउस होल्ड सेक्टर यानी परिवार क्षेत्र। ये क्षेत्र है, क्षेत्रफल नहीं है, ठीक है स्टूडेंट्स। तो परिवार क्षेत्र, इसका मतलब क्या हुआ कि जो हम लोग हैं, हम लोग एक सेक्टर है, मतलब हम लोग कंजम्पशन करते हैं गुड्स का, कहीं पर काम करने के लिए जाते हैं, तो हम लोग बहुत ही इंपॉर्टेंट रोल निभाते हैं अपनी इकोनॉमी के अंदर, ठीक है। नेक्स्ट आता है प्रोडक्टिव सेक्टर या कह सकते हैं उत्पादक क्षेत्र, जो गुड्स एंड सर्विसेज का, जो गुड्स एंड सर्विसेज का प्रोडक्शन करता है, ठीक है, यानी वस्तुओं और सेवाओं का उत्पादन करेगा। ये ये बहुत ही अहम सेक्टर है हमारे लिए। और जो हमारे पास हाउस होल्ड सेक्टर है वो फैक्टर है एक, है ना, मैंने बताया ना श्रमिक एक फैक्टर है, ह्यूमन कैपिटल है वो हमारे लिए। तो वो एक कारक होने की वजह से हमको अपनी सर्विसेज प्रोवाइड करता है और उन सर्विसेज के बलबूते हम प्रोडक्शन कर पाते हैं, ठीक है स्टूडेंट्स।
नेक्स्ट है गवर्नमेंट सेक्टर, सरकारी क्षेत्र। तो सरकारी क्षेत्र भी इकोनॉमी के लिए बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंस रखता है, क्योंकि एक गवर्नमेंट इकोनॉमी में होती है तो वो इकोनॉमी के काफ़ी सारी प्रॉब्लम्स को सॉल्व करती है। लाइक इकोनॉमी में इन्वेस्टमेंट कितनी करनी है या कौन इकोनॉमी में सबसे पहले इन्वेस्टमेंट करेगा, सोशल वेलफेयर के बारे में सोचना। अगर प्राइवेट इकोनॉमी होगी और सारे के सारे प्राइवेट सेक्टर ही इकोनॉमी के अंदर होंगे तो बेसिकली वहाँ पर अच्छे से काम नहीं हो पाएगा और वो अपने बारे में ही सोचेंगे। ठीक है स्टूडेंट्स, नेक्स्ट आता है फॉरेन सेक्टर या विदेशी क्षेत्र। तो जब हम फॉरेन सेक्टर यानी कि विदेशों से कुछ लेन देन करते हैं तो वो भी एक इकोनॉमी के लिए इम्पॉर्टेंट रोल निभाता है फॉरेन सेक्टर, क्योंकि फॉरेन सेक्टर हमसे जुड़ा हुआ है। अगर हमें लोन लेना है तो हम फॉरेन सेक्टर से ले सकते हैं, एक्सपोर्ट इंपोर्ट करना है तो ये भी हमारे लिए फॉरेन सेक्टर ही करेगा। अब जैसा कि मैंने बताया था आपकी बुक में फोर सेक्टर लिखे हुए हैं, लेकिन ये जो फिफ्थ सेक्टर है बैंकिंग एंड फाइनेंस सेक्टर, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट सेक्टर है, क्योंकि दोस्तों बैंकिंग एंड फाइनेंस सेक्टर हमारे देश में मनी या हम कह सकते हैं फाइनेंस जितने भी डिसीजंस होते हैं, यानी जितने भी वित्तीय संबंधी मामले होते हैं, उन सारे के सारे मामलों को देखने का कार्य करता है। तो ये भी एक इम्पॉर्टेंट सेक्टर है हमारी इकोनॉमी के लिए। अब दोस्तों इस वीडियो का मतलब मेन जो टॉपिक है वो हमारे पास आता है फाइनल एंड Intermediate goods. ठीक है स्टूडेंट्स, तो मैं एक ब्लैंक स्लाइड यहाँ पर इंसर्ट करूँगा और वहाँ पर आप सभी को बताऊँगा। देखिए क्या होता है, हम लोग गुड्स जो होते हैं, रुक जाइए, जो गुड्स होते हैं उनको दो कैटेगरी में, यानी कि जो वस्तु हैं उनको अभी हम दो कैटेगरी में डिवाइड करेंगे। ठीक है, पहली कैटेगरी बनाएंगे हम Final goods की और दूसरी कैटेगरी बनाएंगे हम Intermediate goods की। ठीक है स्टूडेंट्स, हम हिंदी में कहते हैं अंतिम वस्तु और मध्यवर्ती वस्तु। ठीक है, देखिए जो भी प्रोडक्ट, जो भी अभी हम प्रोडक्ट बना रहे हैं, ठीक है, उस प्रोडक्ट को अगर हम यूज़ करने वाले हैं रीसेल के लिए, ठीक है, अगर कोई भी प्रोडक्ट हमने परचेज़ किया और उस प्रोडक्ट को हम रीसेल के लिए यूज़ करने वाले हैं, ठीक है, रीसेल के लिए यानी पुनः बिक्री के लिए, ठीक है, या इसमें हम कोई भी वैल्यू एडिशन करने वाले हैं यानी कि मूल्य वृद्धि, अब काफ़ी स्टूडेंट्स को मूल्य वृद्धि का मतलब पता नहीं होगा। रीसेल का मतलब तो आप सब समझ ही रहे होंगे, पुनः बिक्री मतलब सामान को दोबारा बेचना, ठीक है। तो वैल्यू एडिशन का सिंपल सा मतलब है कि जैसे सपोज that मैंने एक लकड़ी खरीदी, एक लकड़ी का टुकड़ा खरीदा बड़ा सा, उससे मैंने एक चेयर बनाई और उस चेयर को जाकर मार्केट में बेच दिया, ठीक है। अब देखिए इस एग्जाम्पल में क्या है कि जब मैंने वो लकड़ी खरीदी, वो एक गुड्स था मेरे लिए, एक प्रोडक्ट है, ठीक है, एक आइटम है मेरे लिए। अब उसको मान लो मैंने पाँच सौ रुपये का ख़रीदा। अब उस पाँच सौ रुपये को ख़रीदने के बाद मैंने उस लकड़ी को एक चेयर में कन्वर्ट करा और चेयर में कन्वर्ट करके उस चेयर को मैंने बेचा बारह सौ रुपये में। तो बेसिकली मैंने उस लकड़ी के वैल्यू में, जो कि पहले पाँच सौ रुपये की थी, सॉरी दोस्तों एक ज़ीरो एक्स्ट्रा लग गया, जो कि पहले पाँच सौ रुपये की थी, अब वो मैंने बारह सौ में बेच दी। इसका मतलब है इसमें मैंने सात सौ रुपये का वैल्यू एडिशन किया। क्या किया? वैल्यू एडिशन, यानी कि मूल्य वृद्धि। तो सात सौ रुपये की मूल्य वृद्धि जो है वो इसमें देखी गई, ठीक है स्टूडेंट्स। ये चीज़ आपको बहुत अच्छे से समझ आई होगी कि वैल्यू एडिशन का मतलब क्या है, मूल्य वृद्धि का मतलब किसी भी गुड्स की वैल्यू को म-, मतलब बढ़ा देना, वैल्यू एडिट कर देना, वो वैल्यू एडिशन कहलाएगा, मूल्य वृद्धि कहलाएगा। जैसे पाँच सौ की चीज़ सात सौ या सात सौ की बना देना या आठ सौ या बारह सौ, कितना भी आप एग्जाम्पल ले सकते हैं। इसके लिए मैं आपके लिए एक और एग्जाम्पल लेना चाहूँगा। आप देखते हैं मिठाई वाले होते हैं, दुकान मिठाई हलवाई जिसे हम कहते हैं, वो लोग दूध परचेज़ करते हैं और उस दूध की मिठाई बनाते हैं। तो बेसिकली अगर उन्होंने पचास रुपये लीटर के हिसाब से दूध खरीदा और उसने उसकी मिठाई बनाई और वो अब उस मिठाई को कितने में बेच रहे हैं, डेढ़ सौ रुपये में या सौ रुपये किलो के हिसाब से बेच रहे हैं। तो बेसिकली हम यहाँ ये कह सकते हैं कि उन्होंने उस दूध की वैल्यू में वैल्यू एडिशन किया, इस वजह से वो क्या है, एक Intermediate goods है, मध्यवर्ती वस्तु है। क्लियर है, कोई डाउट नहीं है यहाँ तक, बिल्कुल नहीं होना चाहिए, ठीक है ना। अब फाइनल गुड्स क्या है सर? अब आप पूछ रहे होंगे सर ये तो Intermediate goods हो गया, तो फाइनल गुड्स क्या है? फाइनल गुड्स वो सभी हैं जो फाइनल कंजम्पशन, कंजम्पशन के लिए रेडी हैं, ठीक है। यानी कि ऐसी वस्तुएं जो अंतिम रूप से उपभोग की जाएंगी, ठीक है, ऐसी वस्तुएं जो अंतिम रूप से उपभोग की जाएंगी वो फाइनल गुड्स हैं, ठीक है, अंतिम वस्तुएं हैं। एग्जाम्पल के तौर पर भाई मैंने अभी दूध का एग्जाम्पल लिया था, तो बेसिकली मान लो मैं एक, एक लीटर दूध लेके आया अपने घर में और उस दूध का कंजम्पशन मैंने खुद किया, मैंने ना तो उसे दोबारा बेचने के लिए ख़रीदा, ना तो उस दूध की वैल्यू में कुछ वैल्यू एडिशन किया, तो वो मेरे लिए कैसा गुड बन जाएगा, एक फाइनल गुड बन जाएगा, मतलब अंतिम वस्तु बन जाएगी। ठीक है स्टूडेंट्स, ये चीज़ आपको अच्छे से समझ आई होगी कि फाइनल गुड्स क्या है और Intermediate goods क्या है। ठीक है, आगे चलते हैं, लेक्चर थोड़ा बड़ा हो रहा है। चलिए देखिए, तो final goods refers to those goods which are use the either consumption of the investment और, ठीक है, तो कंजम्पशन के लिए भी किया जा सकता है, इन्वेस्टमेंट के लिए भी किया जा सकता है। क्लियर है यहाँ तक? अब अगर आपको ये पीडीएफ चाहिए हो या कोई भी पीडीएफ नोट्स चाहिए हो तो आप मुझे इस दिए गए नंबर पर जो मैंने स्टार्टिंग में दिया था आपको, उस नंबर पर कांटेक्ट कर सकते हैं और इन सभी लेक्चर्स की वीडियो मंगा सकते हैं। और इन सब लेक्चर्स जितने भी हैं 12th क्लास के चैप्टर्स, उन सब के लेक्चर्स मेरे ऐप पर अवेलेबल हैं जो कि है Adhyan classes. बाकी जानकारी के लिए आप मुझे इस नंबर पर कांटेक्ट कर सकते हैं। ठीक है स्टूडेंट्स, तो यहाँ पर हम बेसिकली बात करेंगे दो प्रकार की फाइनल गुड्स के बारे में। एक होता है अंतिम उपभोक्ता वस्तु और एक होता है अंतिम उत्पादक वस्तु। एक होता है कंज्यूमर गुड्स और एक होते हैं प्रोड्यूसर फाइनल गुड्स। ठीक है, तो producer consumer goods like milk, जो अभी मैंने एग्जांपल दिया जिसे कंज्यूमर फाइनली कंज्यूम करने वाला है, ठीक है, या आप यहाँ देख सकते हैं मक्खन और डबल रोटी। इसी तरीके से जो प्रोड्यूसर फाइनल गुड्स हैं वो इन्वेस्टमेंट और कैपिटल फॉर्मेशन के लिए यूज़ किए जाते हैं, like machinery purchase by a firm. किसी फर्म ने मशीन परचेज करी तो वो प्रोडक्शन के लिए उसे यूज़ करने वाला है, या कैपिटल फॉर्मेशन के लिए वो उसे यूज़ कर रहा है, तो वो उसके पास एक फाइनल गुड्स है, लेकिन वो एक प्रोड्यूसर फाइनल गुड्स है। या फिर आप एक और एग्जांपल देख सकते हैं, जैसे किसान है, किसान एक ट्रैक्टर यूज़ करता है अपनी खेती के लिए, तो वो भी उसके लिए एक फाइनल गुड्स है, क्योंकि वो उस ट्रैक्टर की वैल्यू एडिशन नहीं करने वाला, ना ही उसको रीसेल के लिए उपयोग करने वाला है, इसलिए वो उसके लिए एक फाइनल गुड्स है। ठीक है स्टूडेंट्स, ये चीज़ आपको समझ में आई होगी। आगे चलते हैं, अब बात कर लेते हैं हम कंजम्पशन एक्सपेंडिचर की। ठीक है स्टूडेंट्स, तो कंजम्पशन एक्सपेंडिचर का मतलब क्या होता है? कंजम्पशन एक्सपेंडिचर सिंपल सा मतलब है, या उपभोग व्यय हिंदी में कहते हैं, कि जब हम कंजम्पशन के गुड्स को खरीदने में जितना खर्चा करते हैं वो सारा का सारा खर्चा कंजम्पशन एक्सपेंडिचर होता है। कंज्यूमिंग एक्सपेंडिचर, आप इसको कंजम्पशन एक्सपेंडिचर लिख लीजिए, थोड़ी सी मिसप्रिंट हुई है, ठीक है, यानी उपभोग व्यय। तो उपभोग व्यय क्या है? Household spending it the amount of final consumption expenditure made by rent resident household to meet their every need such as food, cloth, household rent, housing पर rent, energy, transport, durable goods, notable cars और health cost, leisures and miscellaneous services. इन सब पर वो अगर खर्चा करता है तो वो उसके लिए कंजम्पशन एक्सपेंडिचर होगा, यानी कि उपभोग व्यय।
ठीक है स्टूडेंट्स, कोई डाउट यहाँ तक आप सभी को कुछ भी नहीं होना चाहिए। आगे चलते हैं, बहुत अच्छे से हम जो है वो इस चैप्टर को समझते जा रहे हैं और आगे चलते हैं। अब बात कर लेते हैं हम इन्वेस्टमेंट एक्सपेंडिचर की। तो जैसे कंजम्पशन के लिए मैंने बताए थे दो टाइप के Final Goods होते हैं, उन Final Goods को अगर कंज्यूमर लेता है तो वो कंज्यूमर Final Goods हैं और उन पर जो खर्चा करता है वो कंजम्पशन एक्सपेंडिचर कहलाता है। ऐसे ही अगर हम कुछ कैपिटल गुड्स को ख़रीदते हैं, मतलब जो Final Goods हैं और जो प्रोड्यूसर द्वारा ख़रीदे जाते हैं, उत्पादकों के द्वारा ख़रीदे जाते हैं और उन पर जितना खर्चा किया जाता है वो हमारे लिए बेसिकली इन्वेस्टमेंट एक्सपेंडिचर होता है, निवेश व्यय। ठीक है, तो जिसका मतलब क्या है कि अगर ट्रैक्टर की बात मैंने करी, मैंने मशीन की बात करी, इन सब पर अगर मैं खर्चा करता हूँ, एक्सपेंडिचर करता हूँ, तो वो एक्सपेंडिचर इन्वेस्टमेंट एक्सपेंडिचर कहलाएगा, निवेश व्यय कहलाएगा। आगे चल लेते हैं, मध्यवर्ती वस्तु मैं समझा चुका हूँ ये आप सभी को। और अब हम बात कर लेते हैं टाइप ऑफ कंज्यूमर गुड्स की। तो कंज्यूमर गुड्स बेसिकली आपको चार टाइप के मिलेंगे। ठीक है, पहला होगा आपके पास ड्यूरेबल गुड्स, ऐसे गुड्स जो तीन से पंद्रह साल तक चलते हैं, मतलब लंबे समय तक चलते हैं, लाइक टेलीविज़न, फ्रिज एसेट्रा। ठीक है, सेमी ड्यूरेबल गुड्स यानी कि अर्ध टिकाऊ वस्तु, ऐसी वस्तुएं होती हैं जो एक साल तक चलती हैं, लाइक क्लोथ एंड फर्नीचर्स या बुक्स कह सकते हो आप। ठीक है, और कंज्यूमर नॉन ड्यूरेबल गुड्स मतलब गैर टिकाऊ वस्तुएं ऐसी होती हैं जो दो से तीन दिन के अंदर अंदर ख़राब हो जाती हैं, लाइक वेजिटेबल्स, फ्रूट्स एंड आपका मिल्क। ठीक है, नेक्स्ट आता है फोर्थ आपके पास सेवाएं, सर्विसेज। ठीक है, तो सर्विसेज भी एक कंजम्पशन या कंज्यूमर गुड है, क्योंकि अगर आप डॉक्टर की सेवाएं लेते हैं, आप एक टीचर की सर्विसेज ले रहे हैं, जैसे मैं अभी आपको पढ़ा रहा हूँ, तो ये भी एक कंजम्पशन या कंज्यूमर गुड्स में शामिल किया जाएगा, सर्विसेज भी। ठीक है स्टूडेंट्स, कोई दिक्कत किसी स्टूडेंट्स को? अब हम कैपिटल गुड्स, कैपिटल फॉर्मेशन, इन सभी टॉपिक्स को अपने नेक्स्ट वीडियो में पढ़ेंगे। ठीक है स्टूडेंट्स, फिर उसके बाद हम स्टॉक फ्लो और circular flow of income, leakages and circular flow of income के बारे में डिटेल में पढ़ेंगे। ठीक है स्टूडेंट्स, कोई दिक्कत किसी स्टूडेंट को? चलिए, तो इस लेक्चर में हमने काफ़ी कुछ इस चैप्टर के बारे में पढ़ा। अब नेक्स्ट आपको पार्ट थ्री वीडियो मिलेगा इसका, जहां पर हम लगभग लगभग इस चैप्टर को कंप्लीट करेंगे। तो लगभग बेसिकली फोर टू फाइव पार्ट्स में वीडियो कंप्लीट, चैप्टर कंप्लीट होगा। तो आप अगर अच्छे से चैप्टर को समझना चाहते हैं तो आप फर्स्ट टू फिफ्थ लेसन तक अच्छे से देखें। ठीक है स्टूडेंट्स, और इसी तरीके के लेक्चर्स देखने के लिए आप मुझे मेरे नंबर पर कांटेक्ट कर सकते हैं, जो कि ये है। मैंने आपको अभी दोबारा नंबर दिया था, फिर दोबारा से मैं आप सभी को बता रहा हूँ। इस नंबर पर आपको मेरे सारे लेक्चर्स मिल जाएंगे। और ये एक बेसिकली मेरा एप्लीकेशन है जो आप प्ले स्टोर से डाउनलोड कर सकते हैं। ठीक है स्टूडेंट्स, चलिए नेक्स्ट क्लास में मिलते हैं। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। वीडियो अच्छी लगी हो तो ज़रूर से लाइक करें और अपने सभी दोस्तों के साथ इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। अगर आपका कोई डाउट है, कोई सुझाव है मेरे लिए तो कमेंट ज़रूर करें। और अगर कोई नए न्यू व्यूअर हैं आप मेरे चैनल पर तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि इसी तरीके के वीडियोस मैं आप सभी के लिए बनाता रहता हूँ। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। अगले पार्ट में मिलते हैं। ठीक है दोस्तों।